किसान सातियों नमस्कार मैं पुनीश सी सौधिया किसान भाई हो हमारी फसलों के अंदर तरह तरह के वाइरस जनी द्रोग में देखने को मिलते हैं जैसे कि टवेको मोजेक वाइरस बहुत सारी फसलों पर इसका टैक होता है जिसके पिक्षर आप इसकी पर देख सकते हैं तो ये हमारी फसलों पर अटैक करता है जिससे हमारी फसल बेकार हो जाती है तबाह हो जाती है उसी तरीके से लीव करल वाइरस जिसको हम पत्ती मरोड कहते हैं जिसमें पत्तियां मुरने लगती हैं जैसे कि मिर्च के अंदर काफी ज़्यादा टैक करता है टमाटर के अंदर, हीरे के अंदर, खरबूज के अंदर, तरबूज के अंदर और भी बहुत सारी फसलों के अंदर जो लीफ करन वाइरस है उसका टैक देखने को मिलता है Sugar can Mosaic Virus ये गन्ने के अंदर हमें देखने को मिलता है और वहुत सारी फ़सलों पर तरह तरह के जो वाइरस जनित रोग है वो हमें देखने को मिलते हैं और झेंचे वाइरस जब हमारी फ़सलों पर आ जाता है तो हमारी फ़सल पूरी बर्बाद हो जाती ए क्योंकि वाइरस को ठीक करने के लिए कोई भी वीरी साइड अभी तक उपलब्द नहीं है फंगर जनित रोग आता है तो हम फंजी साइड हमारे पास अभी लेवल है हम उसको ठीक कर सकते हैं जो हमारा virus के कारण जो रोग आता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए कोई भी वीरी साइड अभी तक उपलब्द नहीं है हाँ उसको आने से पहले हम रोग सकते हैं हम preventive उसका ले सकते हैं as a prevention हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं लेकिन आने के बाद हम उसको ठीक नहीं कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि जो वाइरस जनित रोग हैं हमारी फसलों पर कौन-कौन से कारणों से आते हैं और उनको कैसे आप रोग सकते हैं। आपकी फसलों में कोई भी वायरस जनित रोग आता है तो आप उसको इजिली कंट्रॉल कर सकते हैं यदि ये वीडियो देखते हैं तो वीडियो काफी informative होगा वीडियो अच्छा लगे like कीजेगा और जादा से जादा farmer के साथ इसे share कीजेगा ताकि उन तक भी जानकरी पहुंच सके चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कीजेगा तो चलिए जानते हैं देखें जो वाइरस रोग आता है हमारी फसलों के अंदर वो आने के जो कारण होते हैं वो एक तो सीड से आता है जो infected सीड है यानि कि संक्रमित बीज के कारण जो वाइरस जनित रोग है वो हमारी फसलों में आ सकता है दूसरा जो हमारे sucking paste है यानि कि जो insect है कीट है रस्चूसने वाले कीट है उनके जरिये वी जो वाइरस है वो आपकी फसल तक पहुंच सकता है माल लिजे आपकी पड़ोसी की फसल में वाइरस है तो वहां से जो कीट आ रहा है इस्पिसली white fly है या कोई भी sucking paste है वो हमारी फ होगे वो आना निश्चित होता है इसलिए जो sucking paste है उनको immediate control करें तो sucking paste भी जैसे thrips, aphids, white fly, mites, hoppers ये आपकी फसलों तक जो वाइरस है उसको ला सकते हैं फसलों में वाइरस इंजेक्ट कर सकते हैं उसके साथ जो वाइरस है वो हवा के जरिए भी फैलता है माल लिजे आप में किसी एक प्लांट में वाइरस है, तो वह हवा के जरिए जैसे दूसरे प्लांट से टच होगा तो वाइरस का ऍप्ध ना वाइरर दोस्त का फूरा हो में हो जाए तो ये एर के माध्यम से उसके आपकी फसलों में फैल सकता है दूसरा आप पूनिंग करते हैं पौद्धे में में कटिंगी तो वा naras पूरी की पूरी फसल में फैल जाएगा तो grafting और pruning से बचें जब आपकी फसल में वारिस का attack हो यह एक भी plant virus हो आपकी फसल में तो उसमें pruning आप ना करें उसके साथ humans के जरिए ऑना कि को यह वैरा से ओंगा और का कर रहा और इसके आने के दो ही कारण है एक तो seed के जरी आ सकता है दूसरा कोई पड़ोसी की फसल infected है तो वहां से आपके खेत तक यह पहुंच सकता है और spread इसको कई माध्यम से यह जो spread है यानिक इसका फैलावा आपकी पूरी फसल में हो सकता है अब देखे वाइरस करता क्या है कठोर कोई का जिली से protect होती है यानिकी घिरी होती है तो उसमें वाइरस enter नहीं कर सकता है लेकिन जो हमारे insect होते हैं sucking पेश्ट होते है जब क्õe जो ऊěच्च चूछते हैं पत्तियों पर तो वो हमारी जिली कर रही होती है कोई कोई का जिली तो उसको damage कर देते हैं जिससे जो फिर वहां से के मांध्यम से जो वाइरस है वो भी हमारे प्लांट के अंदर पहुंच जाता है जब वाइरस हमारी फसलों पे अटेक करता है तो क्या होता है कि आप देखेंगे कि जो पतियां है वो मुड़ने लग जाएंगी या उस पे पीला पन आपको दिखना को मिलेग पतियां खुद्री नजर आएंगे खुद्री खुद्री सी जब आप उनको फिल करेंगे पकड़के और जो हमारा पौधा है उसमें भी आपको पीला पन नजर आएगा और पौधे की ग्रोथ रुख जाती है पौधे पे फ्लोवरिंग आना बंद हो जाती है तो यह सिम्ट स्टीफाइड कंपनी का ही सीड लाकर लगाएं तो यह साबदा नहीं रखें इन्फैक्टिट सीड से बचें दूसरा आप जो भी फसल लगा रहे हैं उसमें एक बॉर्टर लाइन लगा दें ताक कि जो इनसेक्ट हैं वो पड़ोसी के फिल्ड में जो इनसेक्ट हैं वो आपको कंट्रोल मिलेगा दूसरे खेट से आपके खेट के अंदर वो नहीं आएंगे तो आप ऐसा कर सकते हैं उसके सासत सट्विंग पेष्ट का अटैक आपकी फसलों पर ना हो यह आपको ध्यान रखना है यह सुनिशित करना है कि कोई भी सट्विंग पेष्ट का टैक है करें तो वायरस आपके खिट में फिर नहीं आएगा उसके साथ यदि मालिजे आपकी फसल के अंदर आपकी फिल्ड के अंदर कोई भी एक प्लांट दिख रहा है कि उसमें वायरस इंफेक्टिड है एक या दो प्लांट दिख रहा है तो उसको इमेडियेट वहां से उखाड क और गड़ा खोद कर दवा दें, गहरा गड़ा खोदें और उसको दवा दें, जहां भी आपका खाली स्पेस हो, क्योंकि उसको वही पर फिल्ड में ना छोड़ें, क्योंकि वहाँ पर छोड़ेंगे, तो वाइरस आपके जो healthy plant है उसमें धीरे-धीर और पूरी फसल में फैल जाएगा, तो इसलिए जितने भी plant आपको देख रहे हैं, initial stage में देख लें कि एक, दो, दो, चार या जो भी plant आपके देख रहे हैं, उनको निकालें और गड़ा कोद कर दवा दें, तो इससे जो वाइरस का spread है, वो रोक जाएगा, तो इस तरीके से जो वाइरस है, आप उसको control कर सकते हैं, वाइरस जब आता है, तो उसको हम केवल spread होने से रोक सकते हैं, उसको ठीक नहीं कर सकते हैं, जिन पौदों में वो आ चुका है, तो उसके लिए जो पहलाने का ज़्यादा काम करते हैं, वो sucking paste होते हैं, तो हमें insecticide का ही spread लेना होता ह तो जो उसका spread रोक जाएगा, जिन पौदों में आ चुका है, उनको खाड कर गंड़ा खोद कर दवा दें, तो इससे जो वाइरस है, से आपकी जो फसल हो सेफ हो जाएगी, बच जाएगी, देखे मार्केट में बहुत सारे आपको वीरी साइड के नाम पे दवाएं बेची जाती है कि वाइरस को भी कंटरोल कर देती है, तो वाइरस को कोई भी दवा ठीक नहीं करती है, यदि हमारे पौधे में आ चुका है. हाँ, आने से पहले उसको रोक सकती है, लेकिन आने के बाद उसका वाइरस का अभी तक कोई इलाज नहीं है, और वाइरस यदि आपकी में दिख रहा है तो फिर उसके लिए आप कोई टॉनिक भी स्प्रे कर सकते हैं क्योंकि जब हमारा पौधा मजबूत होगा तो जो वाइरस का टैक उतनी तेजी से नहीं होगा और हमारी फुसल काफी लंबे समय तक सर्वाइब कर पाएगी तो कोई अच्छा सा टॉनिक लाकर किट ना सकता स्प्रे करें ताकि व ओंट्रोल हो जाएगा कोई वाइरस वाइरस sost है उसको हम इसी तरीके से कंट्रोल करेंगे यानि कि प्रियदिज तोर पर हम उसको कंट्रोल करेंगे कि वह और प्रौ Belo में ना फैले उसके spread को ही हम रोकने का काम करेंगे तो इससे हमारी जो फसलों सेफ रहेगी तो उमीद है किसान वहीओ जो आज की जानकरी है आपको अच्छी लगी होगी जानकर ये अच्छी लगी तो वीडियो को लाइट कीजिएगा जादा से जादा फार्मर के साथ इसे से कीजिएगा ताकि उन तक भी जानकरी पहुंच सके मिलूंगा मैं आपको एक और नई वीडियो में नई जानकरी के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखेगा धन्यवाद